स्टूडेंट्स, हम जो है class12th की पॉलिटिकल जो है वो स्टडी कर रहे थे, उसके चैप्टर नंबर 1 पे है हम। उसमें जो है थ्री चैलेंजेस थे जो, अ, भारत को आज़ाद होने के बाद फेस करने पड़े। उनमें से फर्स्ट चैलेंज था नेशन बिल्डिंग का, यानी कि भारत को जोड़ा कैसे जाए। और उस समय पे वो, अ, जो हमारा फर्स्ट चैलेंज है वो शुरू होता है कि जो भारत है वो आज़ाद किन सिचुएशंस में हुआ, उस टाइम पे क्या-क्या प्रॉब्लम्स थी, उसके लिए जो है इमीडिएटली आफ्टर इंडिपेंडेंस में हमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स आई, वो सारी को हम सभी प्रॉब्लम्स को ठीक से स्टडी करेंगे। फिर उन चैलेंजेस को देखेंगे कि डेमोक्रेसी को किस तरीके से स्थापित किया गया उसके बाद। तो चलिए ये, ये स्टार्ट करते हैं। ये हम आ चुके हैं इसमें पेज नंबर 8 पर NCERT के। तो इसमें है, अ, इसका टॉपिक है पार्टीशन, डिस्प्लेसमेंट एंड रिहेबिलिटेशन। अब पार्टीशन हुआ तो इसके अंदर क्या हुआ, उसमें हुआ डिस्प्लेसमेंट, एक जगह से दूसरी जगह पे लोगों को जाना पड़ा। उसके बाद रिहेबिलिटेशन भी हुआ, यानी कि लोगों को एक जगह से दूसरी जगह बसाने का काम शुरू हो गया कि उनको रिहैब किया जाएगा, वहाँ पे उनको रहने की जगह, खाना पीना, ये सारी चीज़ें दी जाएंगी। तो ये था उनका रिहेबिलिटेशन का। इसके बाद, अ, क्या हुआ था कि 1947 में दो नहीं, अ, बल्कि तीन, अ, जो है स्टेट वो, अ, वो बने थे, जिसमें से एक था इंडिया, दूसरा था पाकिस्तान और तीसरा था ईस्ट पाकिस्तान, यानी कि जिसको आज बांग्लादेश कहा जाता है। तो ये जो शुरू हुआ था ये पार्टीशन हमारा, अ, उसके बाद इसका प्रोसेस क्या था, ये टॉपिक है हमारा। अब, अब इसके प्रोसेस में क्या था कि टू नेशन थ्योरी के अकॉर्डिंग इसको डिवाइड कर दिया गया था, यानी कि दो देश बनाए जाएंगे, लेकिन इसमें जो पार्ट है वो तीन होंगे, यानी कि पाकिस्तान और इंडिया दो देश बनेंगे, लेकिन हिस्से जो हैं वो तीन हैं। अब इसके बाद क्या है, अ, ये वाली डिवीज़न काफ़ी पेनफुल थी। ये, अ, इस तरीके से पेनफुल थी कि लोगों का जो है ठिकाना एक ही रात में बदल गया। इसके अलावा उनको जो है अपना सब कुछ, ज़मीन जायदाद सा, सारी चीज़ों को छोड़ के वहाँ से जाना पड़ा। काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुई सभी लोगों को। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि इन देशों को धर्म के आधार पे बांटा गया था, यानी कि हिंदू और मुस्लिम मेजोरिटी के अकॉर्डिंग ही इनको बांटा गया। जैसे जहाँ पे हिंदू ज़्यादा है उसको भारत मान लिया जाएगा और जहाँ पे मुस्लिम ज़्यादा है उसको मुस्लिम मान, मतलब उसको पाकिस्तान बना दिया जाएगा। अब इसमें क्या था, it was decided to follow the principle of religious majorities, यानी कि धार्मिक मेजोरिटी के आधार पे इसको बांट दिया गया। अब इसमें क्या होगा कि जहाँ पे मुस्लिम मेजोरिटी में है उसको पाकिस्तान बोलेंगे और जहाँ पे, अ, the rest, uh, the rest was to stay with India, बाकी सारा जो हिस्सा है उस वो भारत के पास रहेगा। अब इसमें क्या है कि ये जो आइडिया है ये सिंपल लगता है कि मुस्लिम मेजोरिटी को पाकिस्तान और हिंद और बाकी सारे को हिंदुस्तान या इंडिया बोलेंगे, लेकिन इस समय पे कोई भी एक जगह ऐसी सिंगल बेल्ट ऐसी नहीं थी जिसमें सिर्फ मुस्लिम या फिर सिर्फ हिंदू ही थे, सब लोग मिक्सअप सा था, कहीं पे कुछ मेजोरिटी थी, कहीं पे कुछ माइनॉरिटी थी, इस तरीके से ये चीज़ थी। अ, लेकिन, अ, जो भारत है उसमें दो, दो ऐसी जगह थी जहाँ पे मुस्लिम मेजोरिटीज़ थी, लेकिन उनको जोड़ा नहीं जा सकता था, जैसे ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान। जो आज का पाकिस्तान है उसको वेस्ट पाकिस्तान बोलते थे और जो आज का बांग्लादेश है उसको ईस्ट पाकिस्तान बोलते थे। ये जो है, जो हमारा पश्चिम बंगाल जिसको बोलते हैं, वहाँ से इसको अलग किया गया था। अब इसमें Pakistan will comprise of two territories, West and East Pakistan, separated by a long expanse of Indian territory. यानी कि पाकिस्तान को दो हिस्से दिए जाएंगे जिनके बीच में बहुत लंबा एरिया भारत का होगा, यानी कि इंडिया का होगा। और दूसरा था इसमें कि सारे के सारे मुज-, जो मुस्लिम हैं वो पाकिस्तान में नहीं जाना चाहते थे। दूसरा प्रॉब्लम ये था, यानी कि इसमें फर्स्ट प्रॉब्लम था कि जो है हिस्से अलग-अलग तरीके से हुए थे, वो बीच में बहुत बड़ा भारत का हिस्सा था उसके अंदर, यानी कि ईस्ट और वेस्ट पाकिस्तान के अंदर। दूसरा ये था कि सभी मुस्लिम जो है वो पाकिस्तान नहीं जाना चाहते थे। फिर इसके बाद जो खान अब्दुल गफ्फार खान, जिनको फ्रंटियर गांधी भी कहा जाता है, वो इसके काफ़ी खिलाफ थे, लेकिन फिर भी ये प्लान को एग्जीक्यूट कर दिया गया। वो काफ़ी फेमस हस्ती हुआ करते थे, इनको फ्रंटियर गांधी कहा जाता है। ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। अब इसमें थर्ड प्रॉब्लम ये थी कि जो मुस्लिम मेजोरिटी के प्रोविंसेस हैं ब्रिटिश इंडिया में, पंजाब और बंगाल, उनमें बहुत बड़े एरियाज़ में जो है नॉन मुस्लिम भी मेजोरिटी थी कुछ एरियाज़ में, जैसे पंजाबी हो गए या फिर कुछ और किसी और कम्युनिटी के लोग हो गए, लेकिन वहाँ पे मुस्लिम मेजोरिटी में नहीं थे। तो ये वाले एरियाज़ को हाफ हाफ डिवाइड किया गया। जैसे जो पंजाब है और बंगाल है, बंगाल का का भी बहुत बड़ा हिस्सा जो है बांग्लादेश में है और पंजाब का भी आधा हिस्सा जो है वो पाकिस्तान में चला गया। अब इसके बाद ये डिसाइड किया गया कि ये जो दो प्रोविंसेस हैं इनको रिलीजियस मेजोरिटी के आधार पे डिस्ट्रिक्ट्स के अकॉर्डिंग बांट दिया जाएगा, यानी कि कुछ डिस्ट्रिक्ट उधर चले जाएंगे, कुछ उधर चले जाएंगे, तो इस तरीके से इनको बांट दिया गया। अब इसके अंदर आता है कि large number of people did not know on the day of independence, यानी कि बहुत सारे लोगों को आज़ादी के दिन भी ये पता नहीं था कि वो लोग कहाँ जाएंगे, या उनको पाकिस्तान में रहना है या फिर भारत में रहना है। उस उस समय तक भी उन लोगों को ये जो है कंफर्मेशन नहीं थी, क्योंकि वो लोग जो हैं उसको डिवाइड ही नहीं किया गया था उस टाइम तक कम्प्लीटली, उसको बाद में डिवाइड किया गया। इसकी इसी वजह से वहाँ पे पंजाब और जो बंगाल है वहाँ पे बहुत ज़्यादा ट्रॉमेटाइज सिचुएशन थी, यानी कि लोगों को वो जिसको बोलते हैं कि कत्लेआम वाला सिस्टम हुआ था वहाँ पे बहुत ज़्यादा, जो कि जो कि था पश्चिम बंगाल में भी और पंजाब में भी। इसके बाद है जो फोर्थ प्रॉब्लम थी वो वो थी intractable of all the problems of partition, यानी कि पार्टीशन की प्रॉब्लम ये थी कि माइनॉरिटीज़ थी दोनों साइड बॉर्डर्स के, यानी कि भारत जो जो पंजाब भारत के पास है अभी फ़िलहाल, वहाँ पे मुस्लिम माइनॉरिटी थी, और जो पाकिस्तान के पास है वहाँ पे थी हिंदू माइनॉरिटी। अब उन लोगों को इधर से उधर जाना था, लाखों लोग हिंदू और सिख जो हैं वो इन एरियाज़ में पाकिस्तान में रह रहे थे, लेकिन उतने ही large number of Muslim on the Indian side of Punjab and Bengal and Bengal found themselves trapped. Partition के बाद ये लोग जो है फंस गए, उनको यही नहीं पता था कि हमें किस तरफ जाना है। They were to discover that they were undesirable aliens in their own home. वो लोग अपने ही घर में एक अनचाहे एलियन के तरीके से वो लोग रह रहे थे अपने ही घर में, क्योंकि वो देश का नाम बदल दिया गया था उस जगह का, यानी कि उनका देश ही बदल गया था पार्टीशन के बाद। इसके बाद आता है कि जो वॉयलेंस हुआ दोनों तरफ उसको रोका जा सकता था, लेकिन क्योंकि कुछ ही घंटों के नोटिस पे बोल दिया गया कि यहाँ से चले जाओ, इस वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हुई। उन्होंने कहा कि कुछ घंटों बाद तुम्हें यहाँ से निकल जाना है, नहीं तो नहीं तो तुम्हें मार दिया जाएगा, तुम्हारी ज़मीनें हड़प ली जाएगी, ऐसा सिस्टम हुआ। फिर इसके बाद क्या क्या प्रॉब्लम्स आई, ये शुरू होता है कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ पार्टीशन। अब 1947 में year one of the largest most abrupt unplanned and tragic transfer of population that human history has known. दुनिया में आज तक इतना बड़ा पॉपुलेशन का इधर से उधर जाना नहीं हुआ था, वो भी अब्रप्ट, मोस्ट अब्रप्ट, यानी कि बहुत जल्दी कुछ घंटों के नोटिस पे उनको बोल दिया गया कि यहाँ से वहाँ चले जाओ। इसी वजह से दोनों तरफ एट्रोसिटीज़ हुई, किलिंग्स हुई, जिसकी वजह से uh, लोगों को मार दिया गया। रिलीजन के आधार पे लोगों को मारा गया, सिखों को पाकिस्तान में मारा गया और मुस्लिमों को इंडिया में मारा गया। और ये सारा कुछ रूथलेसली हुआ, बिल्कुल बहुत ही अमानवीय तरीके से हुआ दोनों कम्युनिटीज़ में। और इसके बाद जैसे सिटीज़ थी, जैसे लाहौर थी, कोलकाता थी, और इसके अलावा अमृतसर, कोलकाता थी, वो डिवाइड हो, हो चुके थे कम्युनल जोन में, यानी कि कम्युनिटी के के जो दंगे थे वो शुरू हो गए थे वहाँ पे। मुस्लिम वुड अवॉइड गोइंग, यानी कि मुस्लिम जो है वो उन एरियाज में नहीं जाते थे जहाँ पे हिंदू रहते हैं, ज़्यादा ज़्यादा हिंदू रहते हैं, और सेम हिंदू भी जो है वहाँ नहीं जाते थे, हिंदू और सिख जहाँ पे मुस्लिम रहते हैं उन एरियाज में जाना उन्होंने बंद कर दिया था। अब उन लोगों को फोर्स किया गया उनके घरों को अबैंडन करने के लिए, यानी कि अपना घर छोड़ के चले जाओ और और बॉर्डर के दूसरी पार जाओ। इसके बाद people went through immense suffering, लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हुई। Minorities on both side of the border fled their homes and often secured temporary shelter in refugee camps. और उन लोगों ने अपने घरों को छोड़ के रिफ्यूजी कैंप्स में उन्होंने रहना शुरू किया। They often found unhelpful local administration and police in what was still recently their own country. अब उन लोगों को उसी देश में जो है रिफ्यूजी जैसा, वो लोग रिफ्यूजी की तरह रह रहे थे अपने ही देश में। उन लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन से भी कोई हेल्प नहीं मिली। उसके बाद वो अपने ही देश में एक एलियन की तरह रहने लगे। कुछ लोगों ने जो है किसी भी उनको व्हीकल वगैरह नहीं मिला, वो लोग जो है पैदल ही अपनी जर्नी को उन्होंने शुरू किया, जिसके बीच में बहुत सारे लोग जो है वो मारे भी गए। उसी समय में लाखों लोग जो है रिफ्यूजी की तरह रह रहे थे, यानी कि उनकी जो ज़िंदगी थी वो रिफ्यूजी कैंप में महीनों और फिर सालों तक वो लोग वहीं रहे बहुत सारे एरियाज़ में।
बहुत सारे राइटर्स, पोइट्स है, जो फिल्म मेकर है, उन्होंने इन पे बहुत सारी मूवीज़ बनाई, बहुत सारे जो है पोएम्स लिखी गई, बहुत सारे जो है नॉवेल्स भी लिखे गए हैं पार्टीशन के ऊपर। इस समय में जो है उन लोगों ने कैसे लिखा या फिर मूवीज़ कैसे बनाई, जो लोग रिफ्यूजी कैंप में रहे या फिर जो लोग एक जगह से दूसरी जगह चले गए, उन लोगों से बातें की, उनकी सारी जो लाइफ साइकिल है उन्होंने उसको सुना, फिर उसके बाद उन्होंने ये सारी चीज़ें बनाई, जैसे मूवीज़ हो गई, पोएम्स हो गई, नॉवेल्स हो गई, सारी चीज़ें उन्होंने फिर वहाँ से उनसे पूछ के ये सारी चीज़ें लिखी गई। कुछ तो बहुत ज़्यादा ट्रॉमेटाइज थी, ऐसी चीज़ें थी जिनको सुनना भी बहुत मुश्किल है। जैसे we what also got divided were financial asset. Financial assets वो थे जो uh, जैसे table, chair, typewriter, paper clips, इनको भी डिवाइड कर दिया गया भारत और पाकिस्तान के बीच में। जैसे सरकारी चीज़ें थी, जैसे जो दिल्ली में चीज़ें होती थी वहाँ पे उन उन टेबल चेयर को भी बांट दिया गया, ये भारत की, ये पाकिस्तान की, ऐसे करके उनको बांट दिया गया। रेलवेज को भी डिवाइड किया गया, एम्प्लॉयज़ को भी डिवाइड किया गया, गवर्नमेंट पूरी की पूरी गवर्नमेंट को डिवाइड कर दिया गया तीन जगहों पे, तीन पार्ट्स में और दो देशों के बीच में। इस तरीके से हुआ। पाँच से दस लाख जो लोग हैं वो इस वॉयलेंस में मारे गए, पाँच से दस लाख के बीच ये आंकड़ा कहा जाता है। लेकिन जो अस्सी लाख हैं, अस्सी लाख लोग इधर से उधर माइग्रेट हुए, यानी कि यहाँ से वहाँ गए, वहाँ से यहाँ आए। तो इस तरीके से ये हुआ। The leaders of the national struggle did not believe in the two nation theory. जो उस समय पे जो uh, उस उस समय पे फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स इतनी ज़्यादा थी कि जो लीडर्स है वो नहीं मान रहे थे टू नेशन थ्योरी को, वो लोग नहीं चाहते थे कि ऐसा हो, लेकिन फिर भी पार्टीशन जो है उसी बेसिस पे हुआ, रिलीजियस जो रिलीजन है धर्म के आधार पे उसको बांट दिया गया। जो मुस्लिम पॉपुलेशन थी भारत में वो जो है सिर्फ बारह परसेंट थी 1951 में, उस समय पे। The Muslim population in India accounted for for twelve percent for the total population in 1951, और अब ये पॉपुलेशन लगभग 18-19 के आसपास है, 18-19% के आसपास है। अब जो है बाकी जो और भी और भी माइनॉरिटीज़ थी भारत में, जैसे सिख हो गए, क्रिश्चियंस हो गए, जैन्स हो गए, बुद्धिस्ट हो गए, पारसीज और ज्यूइश, ये सारी भी माइनॉरिटीज़ भारत में रह रही थी उस टाइम पे। Partition had already created severe conflict between the two communities, और और जो है मुस्लिम और हिंदुओं के बीच में इसने बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट पैदा कर दिया इस पार्टीशन ने, जिसकी वजह से जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा दूरी आ चुकी थी। उसके बाद दंगे शुरू हो, किसी भी समय पे दंगे शुरू हो सकते थे, किसी भी एक अफवाह की वजह से भी दंगे शुरू हो सकते थे। लेकिन बहुत सारे लीडर जो है नेशनल मूवमेंट में, उनको ऐसा था कि जो सभी लोग हैं that must treat person of all religions Equally, and that India should not be uh, a country that gave superior status to adherents of one faith and inferior to those who practiced another religion. बहुत सारे जो लीडर्स थे उनका ये मानना था कि भारत में हर एक व्यक्ति को धर्म के आधार पे नहीं, इक्वालिटी के आधार पे ही उनको माना जाए, और जो है एक भारत एक ऐसा देश होगा जो किसी भी एक विश्वास, फेथ, इन्फीरियर या फिर किसी दूसरे धर्म को मानने वाले लोगों के खिलाफ होगा, ऐसा हम देश नहीं बनाएंगे। इस तरीके से फिर इसके बाद शुरू हुआ इंटीग्रेशन ऑफ प्रिंसली स्टेट्स। ये वाला पार्ट जो है हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे, क्योंकि ये जो है पार्टीशन से अलग है। पार्टीशन होने के बाद भारत में जो प्रिंसली स्टेट्स थे उनको किस तरीके से जोड़ा गया, तो यहाँ तक के लिए, यहाँ तक का आप स्टडी करें, फिर इसके बाद मुझे बताएं कि इसमें क्या-क्या और, क्या-क्या इंटीग्रेट किया जा सकता है इस चैप्टर के अंदर, या फिर ये जो इसमें जो, अ, इसमें कुछ लेटर्स वगैरह भी बताए गए हैं, क्या इनको भी बताया जाना चाहिए? अगर आपको ये भी जानना है तो मुझे ज़रूर बताएं। Okay, thank you.